Welcome friends, health Prabha YouTube channel में आपका स्वागत है। मैं लेकर आ गया हूँ आपके लिए एक और नया स्पेशल वीडियो। इस वीडियो में आपको, इस वीडियो में कुछ डिफरेंट होने वाला है। इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि आपको कौन से कोर्सेज में आपका पैशन है और किस प्रकार से चुने। काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट हमने देखे हैं कि जो मतलब यानी कि कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जैसे Bsc nursing कर लिया, फिर Bsc nursing में करने के बाद उसको पता चलता है कि इसमें इसका पैशन नहीं है। कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जैसे जैसे पैरामेडिकल कर लिया, पैरामेडिकल कंप्लीट होने के बाद में पता चलता है कि इसमें उसका पैशन नहीं है। दूसरा यहाँ तक कि GNM हो गया, इसी प्रकार फार्मेसी हो गया, बीपीटी हो गया। तो इस प्रकार इसमें कैसे पता चलता है कि इस कोर्स में अपना पैशन है और इसमें हम सक्सेस हो सकते हैं। साथ ही दूसरी बात कि आपको हम इस वीडियो में यह भी बताऊंगा कि इस कोर्स में सबसे ज़्यादा स्कोप है, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे आते हैं मेरे पास में कि सर इसमें स्कोप है या नहीं, मैं ये कोर्स करूं या नहीं। तो मैंने सोचा एक स्पेशल वीडियो ही इस पर बना दिया जाए ताकि सभी स्टूडेंटों को पता चल सके कि किसमें कितना कोर्स, मतलब किस कोर्स में कितना स्कोप है, कौन सा कोर्स है स्टूडेंट को यानी कि करना चाहिए या कौन सा करना चाहिए। तो हम स्पेशली राजस्थान में बात कर रहे हैं, तो मैं राजस्थान से हूं, तो राजस्थान के बारे में यानी कि बता रहा हूं कि आपको कौन सा कोर्सेज करना चाहिए और कौन सा नहीं करना चाहिए। और अभी तो राजस्थान में क्या है कि एप्लीकेशन फॉर्म है वो रिलीज़ नहीं हुई है। राजस्थान में एप्लीकेशन फॉर्म अभी रिलीज़ होने वाले हैं second week of November, expected date है। काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं कि सर आपने सेकेंड वीक ऑफ नवंबर बताया था, या एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज क्यों नहीं। हम केवल एक्सपेक्टेड डेट बता सकते हैं। सेकेंड वीक ऑफ नवंबर में लगभग नाइन्टी प्रतिशत चांस है कि आपके एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज होंगे। तो इस वीडियो में ये तो हमने अभी पिछले वीडियो में बात की थी, इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले कि कौन सा कोर्सेज आपको करना चाहिए, कौन से कोर्सेज में स्कोप है। काफ़ी सारे ये ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं कि सर हमें Bsc nursing करनी चाहिए या फिर GNM करनी चाहिए। तो पूरी चर्चा इस वीडियो में होने वाली है, बने रहे अंत तक, वीडियो काफ़ी यूजफुल होने वाला है। काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो पहले तो पता नहीं होता है, फिर आगे जाकर पछताते हैं। तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है सभी स्टूडेंटों के लिए, तो वीडियो को पूरा देखिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि कौन से कोर्सेज में सबसे अधिक स्कोप है। देखिए स्टूडेंट, मेडिकल क्षेत्र में आपको पता है कि दिन प्रतिदिन स्कोप बढ़ता जा रहा है, प्रत्येक क्षेत्र में स्कोप है स्टूडेंट, चाहे वो आपका जैसे चाहे वो आपका नर्सिंग हो गया, चाहे पैरामेडिकल हो गया, चाहे बीपीटी हो गया, चाहे फार्मेसी हो गया, प्रत्येक प्रत्येक कोर्सेज में स्कोप है। यानी कि प्रत्येक कोर्स में स्कोप किस प्रकार, जो स्टूडेंट अच्छी मेहनत करेंगे, ज़्यादा प्रैक्टिकल पर ध्यान देंगे, उनका तो मतलब सबसे अधिक उनका स्कोप है। और हर सेक्टर में आपको क्या है, हर सेक्टर में बेरोजगारी मिलेगी, चाहे कोई भी सेक्टर में, नर्सिंग में हो, पैरामेडिकल को, फार्मेसी हो, बीपीटी हो, हर सेक्टर में मिलेगी।
क्योंकि जिस प्रकार काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट हो जो प्रैक्टिकल और थ्योरी पर ध्यान नहीं देते, उनका नंबर नहीं आता है। इसमें सबसे अधिक अगर गवर्नमेंट सेक्टर की बात, काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे पूछते हैं कि सर गवर्नमेंट वैकेंसी सबसे अधिक किसमें निकलती है, तो हम क्रम वाइज बताएँ तो सबसे अधिक नर्सिंग में निकलती है, फिर पैरामेडिकल, फिर फार्मेसी, फिर बीपीटी, इस प्रकार निकलती है। लेकिन इसमें क्या है, फार्मेसी में जैसे प्राइवेट प्राइवेट में फार्मेसी में सबसे अधिक स्कोप है, गवर्नमेंट में नर्सिंग में स्कोप है, काफ़ी सारे स्कोप है। नर्सिंग में तो बहुत ही सारा स्कोप है, इस पर एक स्पेशल वीडियो बनेगा। और काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे कहते हैं कि सर हमें GNM करनी चाहिए या फिर bsc nursing करनी चाहिए। काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट कहते हैं कि सर GNM बंद हो रहा है, तो GNM को कुछ नहीं बंद हो रहा है, GNM ऐसे ही चलता रहेगा रेगुलर। जैसे हम आईएनसी की ऑफिशियल वेबसाइट पर है, इस पर जो भी नोटिफिकेशन होगा वही मान्य होगा, इसमें कोई भी अभी ऐसा नोटिफिकेशन नहीं आया है। सबसे पहले हम बात करें, अलग-अलग स्टूडेंटों की अलग-अलग मंशा होती है। देखिए GNM कौन कर सकता है, GNM कोई भी स्टूडेंट कर सकता है, चाहे वो आर्ट वाला हो, चाहे वो कॉमर्स वाला हो, चाहे फिर बायोलॉजी वाला हो। GNM उन स्टूडेंटों के लिए जो नर्सिंग क्षेत्र में जाना चाहता है, अपना कैरियर बनाना चाहता है, जो, जो स्टूडेंट आर्ट्स से, जो स्टूडेंट कॉमर्स से, जो स्टूडेंट क्या है साइंस से भी हो सकते हैं स्टूडेंट। तो जो स्टूडेंट GNM में जाते हैं, जो कम समय में अब मतलब अपना पैशन चुनना चाहते हैं, GNM में वो जा सकते हैं। साथ ही ये इसमें क्या है कि इसमें केवल 3 साल में आपका ये कोर्स कंप्लीट हो जाता है और अच्छी खासी इसमें जॉब पा सकते हैं। तो ऐसा नहीं है GNM आपको नहीं करना। साथ ही bsc nursing में और भी अधिक, क्योंकि bsc nursing करने के बाद आप न केवल यानी कि गवर्नमेंट में सबसे अधिक bsc nursing का स्कोप होता है, साथ ही इसमें क्या है आप टीचिंग लाइन में भी bsc nursing में जा सकते हो। तो यदि आप टीचिंग लाइन में जाना चाहते हो bsc nursing बेस्ट है, और मतलब बड़े मतलब एम्स या बड़े लगभग बड़े सेक्टर में जाना चाहते हो bsc nursing बेस्ट है, और GNM भी आपके लिए अच्छी है यदि आप आर्ट्स कॉमर्स या साइंस से हो। तो ये तो आपको कंफ्यूज मतलब आपका दूर हो गया। तो सबसे पहले स्कोप हर सेक्टर में, नर्सिंग के क्षेत्र में तो बहुत ही सारे स्कोप है, प्रतिदिन दिन प्रतिदिन आपकी वैकेंसी निकलती रहती है। तो और दूसरी बात करें फार्मेसी में क्या है कि फार्मेसी आप प्राइवेट सेक्टर में भी जा सकते हो, पैरामेडिकल में प्राइवेट सेक्टर में जा सकते हो। तो प्रत्येक क्षेत्र में स्कोप है, ऐसा नहीं है कि किस स्कोप में जाएँ। सबसे पहले अपने अंदर के पैशन को देखने के लिए आपके अंदर से आवाज़ आनी चाहिए कि मुझे इस कोर्स को में जाना चाहिए और इस कोर्स में मतलब प्रवेश लेना चाहिए। क्योंकि काफ़ी सारे ये वीडियो हम क्यों बना रहे हैं, काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं कि फिर बाद में अपना जो है सिलेबस या कोर्स है वो चेंज करते हैं। तो इस प्रकार पहले से आपका जो है पैशन अच्छा होना चाहिए, पहले से आपको पता होना चाहिए। तो अभी आपके पास टाइम है, अभी application form second week of November में, साथ ही आप सभी के एप्लीकेशन फॉर्म लगा सकते हो स्टूडेंट, क्योंकि सभी में यानी कि फार्मेसी, बीपीटी, पैरामेडिकल, आरयूएचएस में सभी के एप्लीकेशन फॉर्म लगा सकते हो। सभी की मतलब अलग-अलग एग्जामिनेशन डेट होगी तो आप सभी, क्योंकि आप क्या पता किसी में गवर्नमेंट कॉलेज है वो आपको मिल जाए स्टूडेंट।
तो उम्मीद है ये वीडियो आपको मतलब समझने में काफ़ी प्रॉब्लम सॉल्यूशन हुई होगी। साथ ही मतलब जो भी हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाकर सिंपली फॉलो कर सकते हो। ऐसे धमाकेदार वीडियो इसी चैनल पर मिलेगी आपको केवल और केवल। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस रखिए, और भी अधिक वीडियो आने वाली है। सभी का बारे में आपको जो मतलब किसी भी प्रकार से कोई भी कमेंट हो तो आप हमें सिंपली क्या है, आप टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हो स्टूडेंट। तो वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।